ओम स्री सुर्याय नमः आज मैं उन्ही सुर्ज मंदिरों में से एक मंदिर की चर्चा आपके समक्ष करने जा रहा हूँ जो काको में इस्थित है भारत देश में बिहार राज जान तरकत जाहनवी नगर जिसे अब जहानावाद जिला के रूप में जाना जाता है इसी जिले के काको अस्थान पर चक्प्रसिध एक सुर्ज मंदिर है जिसका निर्मान इक्षाको कुल में उत्पन सुर्ज वंसी राजा का कुस्थने करवाया था जो विकुछी के पुत्र इच्छाको के पौत्र और बैवस्वत मनू के प्रपौत्र थे इसी कुल में आगे चलकर राजा दसरत के पुत्र मरजादा प्रसुत्तम भगवान स्री राम हुए पनिहास में अस्नानो परांत भगवान अभासकर को अर्ग प्रदान करते थे कालांतर में आक्रांताओं ने इस मंदिर को पुर्णतया नश्ट कर दिया और इसमें इस्थित सभी मूर्तियों को पनिहास में डाल दिया समय का चक्र चलता गया इस्वरिय प्रेरना से भक्तों ने पनिहास की खुदाई करके प्राप्त सभी मूर्थियों को कुनह नौ निर्मित मंदिर में प्रतिमा अस्थापित है साथी भगवान सुर्ज और भगवान गनेश सहित अन्य देवी देवता भी यहां विराजमान हैं कार्तिक और चैत्र महीने में छट पर्प के अबसर पर यहां विशाल मेला लगता है जहां लाखों सरत धालूं की भीड उमण पड़ती है छटी ब्रति शुकल पक्ष की चतुर्थी तिथी को नहाय खाय करते हैं पंचमी तिथी को दिन भर का उपास रखकर साम की संधी वेला में सुर्ज भगवान की पूजा करके दूध में बने मीठे खीर का खड़ना करते हैं इस तिथी को लोहंडा कहते हैं सश्थी तिथी की साम को विशाल पनिहास में अस्नान करके अस्ताचल गामी सुर्ज को अर्ख प्रदान करते हैं सब्तमी तिथी की सुबह उदिये मान सुर्ज को अर्ख प्रदान करके उनके निवित प्रदत प्रसाद को ग्रहन करके अपना उपवास तोड़ते हैं घाट से बापस आकर बरी, कड़ी, साग, भात, खाने के साथ ही पर्वसंपन होता है ऐसी माननेता है कि काको मंदिर में आने वाले भक्तों की समस्त मनों कामना भगवान भास कर अपने कृपा से पुर्ण कर देते हैं किसी भी बात की प्रामानिक्ता आवश्यक है साक्ष और प्रमान जरूरी है तो पनिहास से इकठे एक ही जगह से प्राप्त इतनी प्राचीन मूर्तियां यह सावित करती हैं कि किसी विसाल और भव्य मंदिर का इस्तित्व यहां था पनिहास के दक्षनी और राजा का कुस्त के किले का अवसेस अभी परलक्षित होता है काको के दक्षनी छोर पर विसाल गढ़ आज भी अपने भीतर त्रेता जुगीन संस्कृती को अपने आप में समेटे है अंग्रेजी हुकूमत के दवरान सन 1921 इस्वी में गढ़ की थोड़ी सी खुदाई में ही बहुत सारी मोर्तियां मिले थी जिसे इस मंदिर में रखा गया है अनेको पौरानिक अवसेस भी प्राप्थ हुए थे आज इस गढ़ पर घनी आवादी बस चुकी है पौरा तत्व विसेसग्यों का मानना है कि इस गढ़ में ठीक इस गढ़ के नीचे राजा ककुस्त का किला आज भी सुरक्षित है नालंदा और उद्वंत पुरी जिसे ओदंत पुरी कहा जाता है नालंदा और उद्वंत पुरी से भी बड़ी सभ्यता इस गढ़ के गर्भ में तभी हुई है तो आईए चलते हैं हम काको सुरुज मंदिर पर जहां छठी ब्रती यह गान कर रहे हैं काको के सुरुज मंदिर जग में माहा नहे राजा का कुस्ता के ही अमर नीसा नहे काको के सुरुज मंदिर जग में माहा नहे राजा का कुस्ता के ही अमर नीसा नहे दिवाइन या दीता देव के अरगदा नहे उहाईन आवा निर मान संस्ता नहे काको के सुरुज मंदिर जग में माहा नहे राजा का कुस्ता के ही अमर नीसा नहे दिवाइन या दीता देव के अरगदा नहे उहाईन आवा निर मान संस्ता नहे उसी नव निर मान संस्तान के सोजन्न से इस कथा को लिखा गया है पावन पनिहास जिल मिल निर माला नी रहे पनि आचुवईते होए कंचन सरी रहे माता कैके इरानी कर्थी यसना नहे दिवाइन या दीता देव के अरगदा निर माला नी रहे नहे दिवाइन या दीता देव के अरगदा नहे गुझे को सिल्या यवसू मित्रा के गान हे सुपवामे सीता माता साजे सामान हे गुझे को सिल्या यवसू मित्रा के गान हे सुपवामे सीता माता साजे सामान हे माथे दाूरवालेले रामभगवान हे देवाइन या दीता देव के अरगदा नहे भगवान सिर राम सुर्जवंसी थे अपने कुल देवता सुर्ज की पूजा करने तीनों माताओं और सभी भाईयों सहित जगत जन्नी माता जानकी के साथ यहां आते थे माते दाूरवालेले रामभगवान हे देवाइन या दीता देव के अरगदा नहे उगहु आ दीता देवा खोली देवु नहे नहे लेहु आ रगिया सुरुज देवु चीत चैनहे जनमु जन मामा के पुर्ण रामा नहे देवाइन या दीता देवा के अरगदा नहे जनमु जना मामा के पुर्ण रामा नहे देवाइन या दीता देवा के अरगदा नहे अनधान भरल साहन भंडा रहे अचला ही बाता सुरुज रखिया हमा रहे अनधान भरल रहे अचला ही बाता सुरुज रखिया हमा रहे सुख सांती सागरो दीह बरादान हे सुख सांती सागरो दीह बरादान हे होहु सहय आयब सुरुज भगावान हे काको के सुरुज मंदीर जग में माहान हे राजा का कुस्थ के ही अमर नीसान हे सुख सांती सागरो दीह बरादान हे होहु सहय आयब सुरुज भगावान हे होहु सहय आयब सुरुज भगावान हे कलो सुरुज भगावान की जए कर दो